भाग द्वारा महत्तम समापवर्तक ज्ञात करें। क्वेश्चन नंबर दस है चौबीस और छप्पन। तो इसमें क्या कह रहा है, भाग द्वारा महत्तम समापवर्तक ज्ञात करें। तो भाग द्वारा हमें महत्तम समापवर्तक निकालना है। तो देखिए क्या करेंगे, इसमें चौबीस और छप्पन में बड़ा कौन है, छप्पन, और चौबीस छोटा है। तो हम चौबीस से यानी छोटा संख्या से बड़ा संख्या को भाग देंगे। ठीक है, तो देखिए चौबीस से छप्पन को भाग देंगे तो कितना बार में लगेगा, चौबीस दूनी होता है अड़तालीस। तो हम यहाँ पर अड़तालीस लिखेंगे। देखिए चौबीस या बहत्तर, तो बहत्तर तो लगेगा नहीं छप्पन से, क्योंकि छप्पन से छोटा संख्या ही रहना चाहिए। चौबीस दूनी अड़तालीस, तो देखिए अब घटाएंगे इसको, सोलह में से आठ गया आठ, चार में से चार गया शून्य। तो देखिए यहाँ पे कितना बच गया है, अब देखिए शेष बच गया आठ, चौबीस से आठ नहीं लगेगा। तो अब देखिए जो शेषफल है उसको क्या करना है, उसको बना लेना है भाजक इस तरह से। ठीक है, और जो भाजक था पहले उसको बना लेना है भाज्य, यानी यहाँ पे लिख देना है। अब देखिए इसको लगाना है, शेषफल जब तक कि शून्य ना आ जाए तब तक हमें भाग की क्रिया इसी तरह से करते जाना है। तो शेष आठ बचा था शेषफल, तो अब आठ से चौबीस को भाग देना है, यानी जो भाजक था उसको भाज्य बना लेना है, जो शेषफल है उसको भाजक बना लेना है। तो अब देखिए कितना बार में लगेगा, आठ तिया चौबीस। तो अब हमारा शेषफल क्या आ गया है, शून्य आ गया है। ठीक है, तो इसका चौबीस और छप्पन का महत्तम समावर्तक कितना हो गया, आठ। यानी जो जो भाजक शून्य ला दे उसी को उस उन दोनों संख्या का क्या बोलेंगे, महत्तम समावर्तक। तो हम लिखेंगे अतः, तो देखिए यहाँ पे डायरेक्ट हम क्या लिखेंगे, महत्तम समावर्तक बराबर कौन हो जाएगा, देखिए आठ, यानी चौबीस और छप्पन का महत्तम समावर्तक हो जाएगा आठ। देखिए यहाँ पे चौबीस भी भाजक है और आठ भी भाजक है, लेकिन चौबीस से भाग देने पे शून्य नहीं आ पाया शेषफल। अगर शून्य आ जाता शेषफल तो चौबीस ही हो जाता, क्या मसा हो जाता, लेकिन शून्य शेषफल नहीं आ पाया तो फिर हम जो शेषफल आया उससे भाग देंगे। तो देखिए शेषफल क्या आ गया, अब शून्य आ गया, तो ये क्या हो जाएगा आठ, इन दोनों का महत्तम हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम भाग द्वारा महत्तम निकालते हैं।
जैसे देखिए यहाँ पे दिया हुआ है विधि में बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग दें, शेषफल को भाजक तथा भाजक को भाज्य बनाएं, जैसे अभी हम किए थे। यह क्रिया तब तक करें जब तक कि शेष शून्य ना आ जाए, यानी जब तक करेंगे तब तक कि शेष शून्य ना आ जाए। तो अंतिम भाजक जो जो भी अंतिम भाजक होगा, यानी जो भाजक शून्य ला देगा तो वही अंतिम होगा। तो अंतिम भाजक अभीष्ट अभीष्ट मसा होता है, यानी महत्तम समापवर्तक होता है। तो इस तरह ये क्रिया करना है, भाग की क्रिया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है तैतीस और पचपन, यानी तैतीस और पचपन का मसा निकालना है। तो देखिए मसा महत्तम समापवर्तक को बोलते हैं, ठीक है, शॉर्ट में, या महत्तम बोल सकते हैं। तो देखिए क्या करेंगे हम, तैतीस से तैतीस छोटा है पचपन बड़ा है, तो तैतीस से हम पचपन को भाग देंगे। कितना बार में लगेगा, देखिए तैतीस दूनी छियासठ होता है, तो हम एक बार में लगाएंगे, घटाएंगे, पाँच में से तीन गया दो, पाँच में से तीन गया दो, कितना आ गया यहाँ पे बाईस। अब देखिए शेषफल हमें शून्य चाहिए था, शेषफल अगर शून्य नहीं आता है तो शेषफल देखिए भाजक से छोटा है तो अब नहीं लगेगा। देखिए तैंतीस है यहाँ बाईस है तो नहीं लगेगा क्योंकि भाजक बड़ा है। तो क्या करेंगे, जो शेषफल आया है उससे अब हम तैंतीस को लगाएंगे, यानी जो शेषफल आया है उससे भाजक को लगाएंगे, यानी एक बार में अब देखिए बाईस दूनी चौवालीस होता है तो एक बार में लगाएंगे हम, कितना बच गया यहाँ पे ग्यारह। देखिए घट करके तीन में से दो गया एक, तीन में से दो गया एक। अब अब देखिए पहला भाजक था उससे भी शेषफल शून्य नहीं आया, दूसरा भाजक से भी शेषफल शून्य नहीं आया, तो क्या करेंगे अब, अब ग्यारह से हम किसको भाग देंगे, बाईस को। ग्यारह से हम बाईस को भाग देंगे। ये देखिए जो भाजक है यहाँ पे, जो शेषफल ग्यारह लाया है उसको आप भाग देंगे, यानी इसको आप भाजक बना लेंगे और बाईस को भाज्य। तो देखिए ग्यारह से कितना बार में बाईस कट जाएगा, दो बार में, तो यहाँ पे हम दो लिखेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, क्या आ गया शेषफल आ गया शून्य। तो देखिए अंतिम भाजक कौन हो गया, जो शेषफल शून्य लाया है वो तो अंतिम भाजक होगा ही। तो अंतिम भाजक कौन है, ग्यारह है, जो तो ग्यारह यहाँ पे ग्यारह जो भाजक हो क्या किया, शेषफल शून्य ला दिया है, तो ग्यारह क्या हो जाएगा, तैतीस और पचपन का महत्तम समापवर्तक हो जाएगा। तो हम लिखेंगे म स, म स कौन हो गया यहाँ पे ग्यारह। इस तरह देखिए इसका आंसर हो गया ग्यारह। तैतीस और पचपन का महत्तम समापवर्तक हो गया ग्यारह, यानी ग्यारह ऐसी संख्या है जो तैतीस और पचपन का मतलब विभाजित कर, सबसे बड़ी संख्या है ग्यारह जो तैंतीस और पचपन को विभाजित कर देगा। तो महत्तम समावर्तक क्या बोलते हैं? सबसे बड़ा उभयनिष्ठ भाजक। तो तैंतीस और पचपन का सबसे बड़ा भाजक उभयनिष्ठ कौन है? ग्यारह। ग्यारह से देखिए दोनों विभाज्य हो रहा है, जैसे यहाँ पे आठ से आठ या चौबीस, आठ सत्ते छप्पन, यानी आठ से बड़ा कोई संख्या नहीं है जो चौबीस और छप्पन दोनों को विभाजित कर सके। ठीक है, तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह है इक्यावन और पचासी। तो देखिए इक्यावन से इक्यावन छोटा है पचासी बड़ा है, तो इक्यावन को हम बना लेंगे भाजक और पचासी को क्या बना लेंगे? भाज्य। तो यानी बड़ा संख्या जो है जिसको भाग देंगे छोटा संख्या से। ठीक है, तो इक्यावन दूनी देखिए कितना होता है? एक सौ दो। तो एक बार दो बार में नहीं लगेगा तो एक बार में हम लगा देंगे। तो पाँच में से एक गया चार, आठ में से पाँच गया तीन, कितना आ गया देखिए चौंतीस। ठीक है, अब चौंतीस इक्यावन से छोटा है तो नहीं लगेगा, अब इक्यावन से भाज्य, अब इक्यावन से चौंतीस नहीं लगेगा तो क्या करेंगे चौंतीस से इक्यावन को लगाएंगे। देखिए तो चौंतीस दूनी अड़सठ, नहीं लगेगा दो बार में तो एक बार में हम लगाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे चौंतीस, ग्यारह में से चार गया सात, चार में से तीन गया एक, कितना बचा सत्रह बचा। देखिए शेषफल सत्रह, फिर देखिए चौंतीस से छोटा हो गया तो अब चौंतीस से इसमें भाज्य नहीं लगेगा तो क्या करेंगे सत्रह से चौंतीस को लगाएंगे। ठीक है, सत्रह से किसको लगाएंगे चौंतीस को, तो सत्रह दूनी चौंतीस। देखिए शून्य आ चुका है तो यहाँ पे मसा कौन हो जाएगा, यानी इक्यावन और पचासी का महत्तम समावर्तक कौन होगा तो सत्रह। देखिए अंतिम भाजक सत्रह ही है जो शून्य लाया है, तो अंतिम भाजक ही दोनों संख्याओं का मस महत्तम समावर्तक होता है। तो इसका आंसर हो गया सत्रह। क्वेश्चन नंबर तेरह में देखिए, अब यहीं पे हल कर लेते हैं हम। तेरह में है पचहत्तर और एक सौ पच्चीस। ठीक है, क्या है पचहत्तर और एक सौ पच्चीस।
तो देखिए पचहत्तर से छोटा संख्या है यहाँ पे, पचहत्तर से हम किसको लगाएंगे, एक सौ पच्चीस को। तो पचहत्तर दूनी होता है डेढ़ सौ, तो एक बार में लगाएंगे क्योंकि एक सौ पच्चीस है। तो देखिए घटाएंगे, पाँच में से पाँच गया शून्य, बारह में सात गया पाँच, तो कितना आ गया पचास। अब पचास से हम लगाएंगे किसको, पचहत्तर को। तो पचास दूनी होता है सौ, तो एक बार में लगाएंगे, कितना बचेगा पच्चीस। ठीक है, देखिए पचहत्तर में से पचास को घटाएंगे तो कितना बचा, पच्चीस बचेगा। पाँच में शून्य गया पाँच, सात में से पाँच गया दो। अब पच्चीस से किसको लगाएंगे, तो देखिए पचास को, यानी जब तक शून्य नहीं आ जाएगा तब तक शेषफल से भाजक को लगाते जाएंगे। ठीक है, तो पच्चीस दूनी क्या होता है पचास। देखिए पचास में से पचास गया शून्य, तो इसका मस कितना हो गया, तो हम लिखेंगे मस बराबर अंतिम भाजक कौन है, पच्चीस है। देखिए जो अंतिम भाजक होगा यानी जो भाजक शून्य ला देगा उसी को हम लिख देंगे आंसर। तो इसका मस क्या हो जाएगा पच्चीस, यानी पच्चीस से सबसे बड़ा देखिए पच्चीस जो है इन दोनों में उभयनिष्ठ गुणन, सबसे बड़ा उभयनिष्ठ भाजक है पच्चीस, पचहत्तर और एक सौ पच्चीस का, यानी पच्चीस से देखिए पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पच्चीस। तो इस तरह हम हल कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह है एक सौ पचास और दो सौ दस, एक सौ पचास और दो सौ दस है, तो देखिए एक सौ पचास छोटा है तो छोटा से बड़ा को भाग देते हैं, तो डेढ़ सौ दूनी कितना हो गया तीन सौ, तो दो बार में नहीं लगेगा तो एक ही बार में लगाएंगे। यहाँ पे लिखेंगे एक सौ पचास, शून्य ग्यारह से पाँच गया छः, कितना आया देखिए साठ आया घट करके। तो अब साठ देखिए एक सौ पचास से छोटा है तो हम साठ से किसको लगाएंगे एक सौ पचास को, तो यहाँ पे एक सौ पचास लिखेंगे। ठीक है, साठ दूनी कितना होता है एक सौ बीस, साठ तिया एक सौ अस्सी, तो दो बार में लगा देंगे। शून्य, पाँच में से दो गया तीन, कितना आ गया तीस। अब देखिए तीस अब नहीं लगेगा, यानी शेषफल आ गया तीस, क्योंकि साठ से छोटा है, तो तीस से अब साठ को भाग देंगे। यानी देखिए महत्तम समावर्तक क्या कहता है कि अगर तुम शेषफल शून्य नहीं लाया तो हम तुमको ही भाग देंगे। देखिए एक सौ पचास यहाँ पे शेषफल शून्य नहीं लाया तो फिर शेषफल क्या कहा कि अब हम तुमको भाग देंगे। फिर देखिए साठ से भी शेषफल शून्य नहीं आया तो तीस, शेषफल क्या बोला कि अब साठ को अब तुम्ही को हम भाग देंगे, यानी साठ, तीस से फिर साठ को ही भाग देना है। तो देखिए तीस दूनी साठ। अब देखिए शून्य आ चुका है, तो इसका महत्तम समावर्तक क्या हो गया? तीस। जो अंतिम भाजक है, कौन है अंतिम भाजक? तो तीस है। तो इसका आंसर हो गया 150 और 210 का महत्तम समावर्तक हो गया तीस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है चार सौ पचास और एक हज़ार पचास। चार सौ पचास और एक हज़ार पचास का महत्तम समापवर्तक निकालना है। तो क्या करेंगे, पहले चार सौ पचास से हम भाग देंगे किसको? एक हज़ार पचास को, ठीक है, यानी जो छोटा संख्या उससे बड़ा संख्या को भाग देते हैं। तो देखिए साढ़े चार सौ गुने दो कितना होगा? नौ सौ। तो हम दो बार में लगा देंगे क्योंकि यहाँ पे एक हज़ार पचास है, तो देखिए दो बार में लग जाएगा। चार सौ पचास दूनी नौ सौ, घटाएंगे तो कितना आएगा? शून्य पाँच, दस में से नौ गया एक, तो डेढ़ सौ आएगा। देखिए अब यहाँ पे डेढ़ सौ जो है चार सौ पचास से छोटा है, तो हम एक सौ पचास से किसको लगा देंगे? चार सौ पचास को भाग देंगे, ठीक है। तो डेढ़ सौ दूनी होता है तीन सौ और डेढ़ सौ तिया साढ़े चार सौ, तो यहाँ पे देखिए तीन से हम देंगे भाग, ठीक है। तो डेढ़ सौ तिया कि क्या होता है? चार सौ पचास। देखिए हम दो लिख दिए थे, हमको लगा कि नहीं लगेगा तीन से, तो इसको तीन हम बना दे रहे हैं। तो डेढ़ सौ तिया क्या होता है? साढ़े चार सौ। तो देखिए पूरा पूरी कट चुका है, तो इसका महत्तम समापवर्तक क्या हो गया? एक सौ पचास, ठीक है, यानी चार सौ पचास और एक हज़ार पचास का महत्तम समावर्तक क्या हो गया? एक सौ पचास। देखिए अंतिम भाजक क्या है? एक सौ पचास है, जो शून्य ला दिया है, ठीक है। तो इस तरह हम इसको भी हल कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह में है दो सौ अड़तालीस और चार सौ पैंसठ, दो सौ अड़तालीस और चार सौ पैंसठ। तो अब देखिए दो सौ अड़तालीस से हमको किसको भाग देना है?
चार सौ पैंसठ को, ठीक है। तो देखिए दो सौ दूनी होता है चार सौ, अड़तालीस दूनी तो ज़्यादा ही हो जाएगा, तो दो बार से नहीं लगेगा ये, क्योंकि देखिए अढ़ाई सौ ही के नज़दीक है, तो अढ़ाई सौ दूनी होता है पाँच सौ, ठीक है, दो ही कम है, तो यहाँ पे देखिए चार सौ पैंसठ ही है, तो एक बार में ही लगाएंगे। तो यहाँ लिखेंगे दो सौ अड़तालीस, पंद्रह में से आठ गया सात, ये हो गया पाँच, पाँच में से चार गया एक, पंद्रह में से आठ गया सात, पाँच में से चार गया एक, एक इधर गया पैंचा, चार में से दो गया दो, देखिए दो सौ सत्रह आया। अब दो सौ सत्रह तो दो सौ अड़तालीस से छोटा है, तो हम क्या करेंगे दो सौ सत्रह से दो सौ अड़तालीस को भाग देंगे, तो फिर एक बार में लगेगा, तो यहाँ पे लिखेंगे दो सौ सत्रह, आठ में से सात गया एक, चार में से एक गया तीन, ठीक है, कितना आ गया देखिए इकतीस। अब इकतीस से हम दो सौ सत्रह को लगाएंगे तो देखिए इकतीस सते इक्कीस तो लगेगा नहीं, तो पूरा अंक लगाना होगा दो सौ सत्रह ही। तो इकतीस सते कितना होता है, सत का सात, सतिया इक्कीस, यानी दो सौ सत्रह। तो देखिए पूरा पूरी कट चुका है ये, तो इसका म स कितना हो गया, म स हो गया, जो भाजक शून्य लाया कौन लाया इकतीस, यानी अंतिम भाजक इकतीस है, तो इकतीस इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, सीधा समझ जाना कि जो अंतिम भाज अंतिम भाजक होगा वही दोनों संख्या का दो सौ अड़तालीस और चार सौ पैंसठ या कोई भी संख्या का महत्तम समापवर्तक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है चौदह सौ छप यानी एक हज़ार चार सौ छप्पन कॉमा एक हज़ार एक सौ तिरासी और तीन हज़ार छः सौ चालीस। तो देखिए पहले हम कोई भी दो संख्या का महत्तम समावर्तक निकालेंगे, फिर उसका जो आएगा अंतिम भाजक उससे फिर उस संख्या को तीसरा संख्या को भाग देंगे। तो मान लीजिए पहले हम कोई भी दो संख्या आप ले सकते हैं, चाहे ये ये, चाहे ये ये, चाहे ये और ये, ठीक है, तो कोई भी आप ले सकते हैं। तो हम लेते हैं एक हज़ार चार सौ छप्पन, छोटा से भाग देना है बड़ा को, तो देखिए एक हज़ार चार सौ छप्पन बड़ा है इससे, ठीक है, तो हम इसको ले लेते हैं तीन हज़ार छः सौ चालीस। देखिए आप इससे इसको भी भाग दे सकते हैं पहले, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, यानी तीनों संख्या में से कोई भी दो संख्या आप ले सकते हैं, बस यही होना चाहिए कि छोटा संख्या से भाग देना है बड़ा संख्या को। तो देखिए एक हज़ार चार सौ छप्पन से भाग देना है किसको, तीन हज़ार छः सौ चालीस को।
तो एक हज़ार चार सौ छप्पन से कितना बार में लगेगा देखिए, तो एक हज़ार चार सौ छप्पन गुने दो होता है दो हज़ार नौ सौ बारह, ठीक है, और गुने तीन होता है चार हज़ार तीन सौ अड़सठ। तो तीन से तो लगेगा नहीं क्योंकि चार हज़ार तीन सौ अड़सठ आ जा रहा है, तो हम दो ही बार में लगाएंगे, तो दो बार में आएगा दो हज़ार नौ सौ बारह, ठीक है। अब इसको देखिए घटा देंगे हम, तो दस में से दो गया आठ, ये हो गया तीन, तीन में से एक गया दो, सोलह में से नौ हो गया सात, तो ये देखिए शून्य हो गया। अब सात सौ अट्ठाईस आया, तो सात सौ अट्ठाईस से हम चौदह सौ छप्पन को लगाएंगे, ठीक है। सात सौ अट्ठाईस देखिए चौदह सौ छप्पन से छोटा है तो ये तो लगेगा नहीं, तो इससे अब हम इसको लगाएंगे। तो सात सौ अट्ठाईस गुने दो कितना होता है, तो सात सौ अट्ठाईस गुने दो होता है सात सौ अट्ठाईस दूनी चौदह सौ छप्पन, देखिए आठ दूनी सोलह, दो दूनी चार एक पाँच, सात दूनी चौदह, यानी पूरा पूरी देखिए ये कट जाएगा। तो क्या आ गया देखिए, अब यहाँ पे चौदह सौ छप्पन और इसको हम लगाए थे तो चौदह सौ छप्पन और तीन हज़ार छः सौ चालीस का महत्तम समावर्तक कितना आ गया, सात सौ अट्ठाईस आ गया। लेकिन हमसे तीनों का पूछ रहा है, देखिए इसका भी पूछ रहा है, तो इसको तो अभी हम कुछ नहीं किए हैं एक हज़ार एक सौ तिरासी को, तो क्या करेंगे देखिए एक हज़ार चार सौ छप्पन और तीन हज़ार छः सौ चालीस का महत्तम समावर्तक सात सौ अट्ठाईस आया है, ठीक है। तो अब हम सात सौ अट्ठाईस से किसको लगाएंगे, एक हज़ार एक सौ तिरासी को। तो देखिए सात सौ अट्ठाईस से, तो देखिए हम यहाँ पे लगाते हैं, चलिए यहीं पे लगाते हैं। देखिए सात सौ अट्ठाईस से अब किसको हम भाग देंगे, सात सौ अट्ठाईस किस क्या आया है, तो चौ एक हज़ार चार सौ छप्पन और तीन हज़ार छः सौ चालीस का अंतिम भाजक है। देखिए तो ये हो गया महत्तम समावर्तक दोनों का, क्योंकि शेष ला शेषफल शून्य आ गया है। तो अब हम सात सौ अट्ठाईस से इसको भाग देंगे, देखिए एक हज़ार एक सौ तिरासी को, तो एक बार में लगेगा, ठीक है। देखिए सात सौ अट्ठाईस यानी सात सौ दूनी चौदह सौ, तो यहाँ पे एक हज़ार एक सौ तिरासी ही है, तो एक बार में ही लगेगा। तो यहाँ लिखेंगे सात सौ अट्ठाईस, घटाएंगे इसको, तेरह में से आठ गया पाँच, सात में से दो गया पाँच, ग्यारह में से सात गया चार, कितना आ गया देखिए सात सौ चार सौ पचपन, ठीक है। अब क्या करेंगे देखिए चार सौ पचपन से अब सात सौ अट्ठाईस को लगाएंगे, क्योंकि सात सौ अट्ठाईस से चार सौ पचपन तो लगेगा नहीं क्योंकि छोटा हो गया है। ठीक है, तो चार सौ पचपन से सात सौ अट्ठाईस को लगाएंगे तो कितना बार में लगेगा, देखिए चार सौ दूनी आठ सौ हो जाता है, तो चार सौ पचपन तो और ज़्यादा ही हो जाएगा, तो एक ही बार में लगेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे चार सौ पचपन, कितना आएगा इसका घट करके, तो देखिए अब इसमें इस कॉपी में लिखते हैं, वहाँ पे देखिए जगह नहीं बचा तो घटाते हैं इसको, आठ में से पाँच गया तीन, बारह में से पाँच गया सात, ये हो गया कितना छः, छः में से चार गया दो, यानी दो सौ तिहत्तर। तो दो सौ तिहत्तर से अब हम किसको लगाएंगे, चार सौ पचपन को, तो यहाँ पे लिखेंगे चार सौ पचपन। अब देखिए दो दूनी चार सौ, यानी एक दो बार में तो लगेगा नहीं, एक ही बार में लगाएंगे। तो पाँच में से तीन गया दो, पंद्रह में से सात गया आठ, तीन में से दो गया एक, एक सौ बेरासी आ गया इसका। तो अब क्या करेंगे, देखिए एक सौ बेरासी से हम दो सौ तिहत्तर को लगाएंगे, फिर एक बार में लगेगा, तो यहाँ एक सौ बेरासी लिखेंगे। तीन में से दो गया एक, सत्रह में से आठ गया नौ, इक्यानवे आ गया। देखिए तो इक्यानवे से अब हम अभी देखिए कितना आ गया, इक्यानवे आ गया है। तो इक्यानवे से अब किसको लगाएंगे, एक सौ बेरासी को। ठीक है, तो देखिए इक्यानवे से एक सौ बेरासी, देखिए एक सौ बेरासी से भाग दिए तो शेषफल कितना है इक्यानवे, तो अब लगेगा नहीं, तो अब इक्यानवे से इसको लगाएंगे तो इक्यानवे दूनी होता है एक सौ बिरासी। देखिए पूरा पूरी कट गया। तो अब हम लिखेंगे मसा बराबर इक्यानवे। ठीक है, यानी ये आंसर हो जाएगा तीनों का। तो देखिए चौदह एक हज़ार चार सौ छप्पन, एक हज़ार एक सौ तिरासी और तीन हज़ार छः सौ चालीस का महत्तम समापवर्तक कितना आ गया, इक्यानवे। ठीक है, तो क्या करना है देख लीजिए फिर से। पहले हमें कोई भी दो संख्या को भाग दे देना है, तो उसका जो आएगा अंतिम भाजक उससे तीसरा संख्या जो बचा हुआ होगा उसको भाग देना है। तो देखिए हम इससे इसको भाग दिए थे तो कितना आया था अंतिम भाजक सात सौ अट्ठाईस, यानी एक हज़ार चार सौ छप्पन और तीन हज़ार छः सौ चालीस का महत्तम समापवर्तक कितना आ गया सात सौ अट्ठाईस। अब सात सौ अट्ठाईस से इसको भाग देंगे एक हज़ार एक सौ तिरासी को, तो देखिए इसका कितना लंबा भाग देना पड़ा है। देखिए यहाँ से लेके देखिए यहाँ तक तो अंतिम भाजक यहाँ पे कौन आया, इक्यानवे। तो इसका महत्व हो जाएगा, यानी तीनों संख्या का महत्तम समर्थक हो जाएगा इक्यानवे। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे।